iOS 14 कल रात ही लाँच कर दिया था WWDC के इवेंट में Apple ने अब उसमें कुछ-कुछ नया फीचर्स है जो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा और एक चीज़ आप लोगों को मैं बताऊंगा वो है Apple Android को कौपी कर रहा है या नहीं बने रहे पूरा वीडियो एंड तक देखना जानने के लिए कि Apple iOS 14 जो है वो Android से inspired है या नहीं इस वीडियो का मैं लगता हूँ लाइक का एम दस हाँ इतना ही मिलता है मुझे maximum तो दस का एम में जरूर रखूंगा तो प्लीज जाके लाइक कर देना ताकि जो गोल है मेरा वो इसली successful हो जाए अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है अभी तक तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना तो मैं इस वीडियो को शुरू करने वादा हूँ प्लीज जो है वो बहुत ही यूनीक फीचर्स ला रहा है जैसे एक फीचर है पिक्चर इन पिक्चर स्क्रीन जो हम लोग यूजरी आंड्रोइड में इस्तमाल कर रहे थे वह अभी आपल में है मतलब आपल आपल आयोस 14 में लाने वाला है और क्या फीचर्स है जैसे हम आप इस अप्रोइड का आप द्रॉइर था मैकसिमाम पीपल आंड्रोइड करते हैं लिज़ा यूजरी प्रेफर करते है क्यूंकि कृस्टोमाइज़ेशन बहुत ही अच्छा लिता है इसलिए पर अभी आपल यी कौपी कर रहा है एंड्रोइड को कैसे आप ड्रोइड जो लोग home screen में बहुत सारी windows लाते थे, हटाते थे, वो feature Apple फिर से copy कर रहा है Android से, तो iOS 14 जो है वो एक refined version है Android का, Android में जो भी features आप लोगों को देखने को मिल रहा था, जैसे widgets हो गया, smart widget हो गया, ये सब Apple copy कर रहा है, अब smart widget क्या है आप लोग ये सोच रहे होंगे, smart widget एक ऐसा feature Apple ल जिसके help से आप लोग बहुती आसानी से अपना काम कर सकते हो, everyday कैसे वो आप लोग सोच वे होंगे, बहुती अच्छा एक feature है, जिसा smart widget आप लोग अगर अपने home screen में डाल रहे हो, तो आप लोग बहुती आसानी से सुभे calendar देख सकते हो, उसी widget में calendar देखेगा, उसी widget में फिर आप लोग का to-do list जो आप लोग बनाते हो, वो भी आप लोग को देखने को मिल जाएगा, फिर क्या है, फिर क्या आप लोग को देखने को मिल जाएगा, फिर news, फिर आप लोग का like, अगर कुछ notifications है, या कुछ priorities है, priority list, ये सब आप लोग को देखने को मिलेगा, उस smart widget म पर वो feature Android में भी है अगर आप लोग customize करते हो तो Android में भी same feature आप लोग को देखने को में लेगा तो iOS 14 जो है वो बहुती copy कर रहा है Android को यह मैं बोलूँगा Personal experience से बोल रहा हो मैं event खुद live देखा था जिन लोगों ने live event देखा है उनको पता चलेगा कि कैसे iOS 14 जो है वो पूरा Android से inspired है